Hello everyone, this is Mujeeb and welcome back to the Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे Formal Letter के format को, यानी कि Formal Letter को लिखने का पूरा तरीका आज मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन कराने वाला हूं, जिससे भी किसी भी letter को आप सही तरीके से लिख पाएंगे और अगर आपको letter लर्न नहीं है तो भी आप उसमें अच्छे नंबर स्कोर कर पाएंगे। तो बस जानने के लिए वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स रियली ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए, ये जो format है ये formal letter का है। Formal letter क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो मैं आपको बताता हूं। सभी ऑफिशियल letter और बिजनेस letter को ही formal letter कहा जाता है। जो बिजनेस पर्पज से लिखे जाते हैं वो सभी letter formal letter होते हैं। ऑफिशियल letter जो होते हैं वो भी formal letter होते हैं, यानी किसी बैंक में, किसी स्कूल में, किसी इंस्टीट्यूट में वो letter सभी formal letter कहलाते हैं। और इनको लिखने का एक format होता है, एक तरीका होता है कि किस format में letter को लिखा जाता है जिससे कि फुल मार्क्स मिल सके। तो मैं आपको यहाँ पे इसकी मार्किंग स्कीम भी बताऊंगा और पूरा लिखने का तरीका आपको सिखाता हूं। देखो, स्टार्टिंग आपको कैसे करना है वो आप समझिएगा। स्टार्टिंग में आपको जो आंसर शीट है उसके टॉप के लेफ्ट कॉर्नर पे, जैसे कि ये सपोज आपकी आंसर शीट है तो इसका ये टॉप का लेफ्ट कॉर्नर ये है, तो यहाँ पे आपको ये लेफ्ट कॉर्नर यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो टॉप के लेफ्ट कॉर्नर पे आपको सेंडर एड्रेस राइट करना है, एड्रेस ऑफ सेंडर। अच्छा, ये कहाँ पे मिलेगा? ये सब आपको क्वेश्चन में मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन को केयरफुली आपको रीड करना है, क्वेश्चन में ही आपको ये चीजें मिल जाएंगी जो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो address of sender, sender address आपको यहाँ पे राइट करना है Formal Letter में टॉप में। अब सेंडर एड्रेस में क्या-क्या राइट करना है, देखो हाउस नंबर, हाउस नंबर दिया होता है तो आप हाउस नंबर राइट कीजिएगा। हाउस नंबर के अलावा कहीं-कहीं सेक्टर भी दिया होता है, सेक्टर, सेक्टर नंबर है, ब्लॉक नंबर है, या फिर जोन दिया होता है, जैसे कि zone 1, zone 2, MP Nagar, zone 1, zone 2। तो आपको स्टार्टिंग में देखना है कि जो एड्रेस दिया है उसमें हाउस नंबर हो सकता है, हाउस नंबर है, सेक्टर है, जोन है, या फिर ब्लॉक है। क्या है बच्चों? ब्लॉक। तो ये चीजें अगर दी गई हैं तो इनको स्टार्टिंग में राइट करना है। इसके बाद आपको कॉलोनी का नेम राइट करना है। क्या? कॉलोनी का नेम आपको राइट करना है, जो कि आपको क्वेश्चन में ही मिलेगा। अब इस कॉलोनी के नेम के बाद आपको सिटी नेम, क्या सिटी का नेम या फिर कोई टाउन है तो टाउन को आपको राइट कर देना है। ये तीन चीजें आपको अपने सेंडर एड्रेस में लिखना है और पिन भी आपको लिखना है, अगर दिया गया होता है तो पिन कोड जो पोस्ट ऑफिस कोड होता है वो भी आपको राइट करना होता है। इन चीजों से सेंडर एड्रेस बनता है, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया कि जो सेंडर एड्रेस दिखेंगे, अभी मैं प्रैक्टिकल आपको सिखाऊंगा। यहाँ पे मैंने देखो एक क्वेश्चन भी निकाला हुआ है और मैंने एक letter भी निकाला हुआ है, तो मैं आपको उसको format को सेट करके भी सिखाऊंगा, ठीक है। पहले format को समझ लीजिए और फिर मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं कि किस तरीके से letter को सेट किया जाता है।
तो एक बात आपको याद रखना है कि आपको एड्रेस ऑफ सेंडर यानी कि सेंडर का एड्रेस आपको राइट करना है, ठीक है। इसके बाद बच्चों एक लाइन आपको ड्रॉप करना है, एक लाइन आपको ड्रॉप करना है और ड्रॉप करने के बाद आपको डेट राइट करना है। डेट कौन सी राइट करना है, जिस डेट में आप एग्जाम दे रहे हैं, जिस डेट में आप letter लिख रहे हैं, जो भी आपकी डेट है। 2 मार्च को अगर आपका, अ, एग्जाम है तो आप 2 मार्च लिखेंगे, 8 फरवरी को अगर आपका एग्जाम है तो 8 फरवरी आप लिखेंगे, जिस डेट में एग्जाम। अच्छा, डेट को कैसे लिखना है ये भी समझ लेते हैं। तो बच्चों देखो, डेट को लिखने का भी एक तरीका होता है। जैसे कि अगर आपका 2 मार्च को एग्जाम है तो आप ऐसे नहीं लिख सकते, ये रॉन्ग तरीका है, ये गलत तरीका है बच्चों, इस तरीके से डेट नहीं लिखी जाती है। फिर कैसे लिखी जाती है बताइए सर। हाँ बताते हैं, बताते हैं, बिल्कुल आपको बताते हैं डेट आपको कैसे लिखना है। देखो 2 मार्च को अगर आपका एग्जाम है तो आप डेट जो लिखेंगे 2 मार्च को आप स्पेलिंग में लिखेंगे मंथ को 2 मार्च 2024, ऐसे आपको डेट राइट करना है 2 मार्च 2024। या फिर इसका एक तरीका और देखिए, आप स्टार्टिंग में मंथ का नेम भी लिख सकते हैं, आप ऐसे कर सकते हैं, आप लिखिएगा मार्च, मार्च 2, अब इसको सेपरेट करने के लिए कॉमा लगाइए, फिर 2024, मंथ का फर्स्ट लेटर कैपिटल ही आपको राइट करना है, मार्च का एम कैपिटल आएगा, फरवरी में आपका एग्जाम है तो एफ कैपिटल आएगा, मार्च 2 2024 या 2 मार्च 2024, बस ये दो तरीके हैं, इस तरीके से आपको अपनी डेट को राइट करना है। अब आप जिस भी बोर्ड के स्टूडेंट हैं, MP board, UP board, CBSE board, Rajasthan board, Maharashtra board, जिस भी बोर्ड के आप स्टूडेंट्स हैं और जिस डेट में आपका एग्जाम है, टाइम टेबल आपके पास आ चुका है, उस डेट को लिखकर मुझे कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। एमपी बोर्ड के स्टूडेंट्स भी नाराज ना हो, मैं आपको बताता हूँ, आपका एग्जाम 8 फरवरी को है, अगर आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स हैं तो वो भी देख लो आप कैसे लिखोगे 8 फरवरी, तो आपको लिखना है यहाँ पे 8, 8 भी लिख सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो या 8 भी लिख सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है February, F E B R U A R Y, February 2024। बच्चों इस तरीके से आपको डेट राइट करना है 8 फरवरी। यहाँ पे 02 नहीं लिखना है, ऐसा नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है, ठीक है, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, ये रॉन्ग तरीका है। दूसरा तरीका समझ लेते हैं, आप स्टार्टिंग में लिख दीजिएगा फरवरी, फरवरी 8, अब यहाँ पे कॉमा जरूर लगाएंगे इसको सेपरेट करने के लिए, और हम यहाँ पे लिखेंगे 2024, फरवरी 8 2024। तो बच्चों ये तरीका है, इस तरीके से डेट लिखी जाती है, ठीक है। तो आपको बस यही तरीके को फॉलो करना है डेट लिखने के लिए। बात समझ में आ गई आपको? तो आपको स्टार्टिंग में सेंडर एड्रेस राइट करना है, इसके बाद एक लाइन को ड्रॉप करके डेट लिखना है। अच्छा, डेट लिख के डेट नहीं लिखना, डायरेक्ट आपको डेट लिखना है, क्योंकि ये फॉर्मेट है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं।
अब इसके बाद आपको करना क्या है, आपको लिखना है एड्रेस ऑफ रिसीवर, रिसीवर का पता, पाने वाले का पता आपको लिखना है जिसको आप letter लिख रहे हैं। ये भी आपको क्वेश्चन में दिया गया होता है। तो जिसको भी letter आप लिख रहे हैं उसका एड्रेस आपको लिखना है, यानी कि पाने वाले का पता, रिसीवर का एड्रेस। अच्छा, रिसीवर का जो एड्रेस लिखेंगे इसमें क्या आएगा, इसको जरा ध्यान से समझिएगा। देखो बच्चों, रिसीवर के एड्रेस में आपको स्टार्टिंग में तो टू लिखना ही है, इसके बाद कॉमा लगाना है, टू का टी कैपिटल आएगा, वो स्मॉल आएगा। अब इसके नीचे, जस्ट नीचे आपको लिखना होता है डेजिग्नेशन। क्या लिखना होता है? डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन यानी कि आपको पोस्ट लिखना होती है जिसको भी आप letter लिख रहे हैं, क्योंकि Formal letter ऑफिशियल होता है और ये बिजनेस पर्पज से भी लिखे जाते हैं। तो जिस भी बंदे को आप letter राइट कर रहे हैं उसकी कोई ना कोई पोस्ट होती है, यानी कि आप एडिटर को लिख रहे हैं, प्रिंसिपल को लिख रहे हैं, मैनेजर को लिख रहे हैं, कलेक्टर साहब को लिख रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर को लिख रहे हैं, जिसको भी आप letter लिख रहे हैं तो वो उनकी जो पोस्ट है वही डेजिग्नेशन कहलाता है। तो उनका जो पद है उसको आपको यहाँ पे मेंशन करना होता है टू के बाद नीचे जिसको भी आप letter राइट कर रहे हैं। ये भी आपको क्वेश्चन में मिलेगा, कहीं आपको नहीं जाना है, परेशान नहीं होना है। क्वेश्चन में आपको मिलेगा कि write a letter to the editor of newspaper, वो नीचे लिखेंगे। इसके नीचे आपको लिखना है प्लेस, यानी प्लेस और पूरा एड्रेस, इसमें भी जो क्वेश्चन में दिया होता है प्लेस। अब इसमें भी इनका कॉलोनी और जो भी है वो एड्रेस आ जाएगा। ये चीजें आपको लिखना होता है रिसीवर एड्रेस में। क्या क्या आएगा, टू लिखेंगे, उसके नीचे जस्ट टू के नीचे आप क्या लिखेंगे, डेजिग्नेशन लिखेंगे, यानी कि जिसको letter राइट कर रहे हैं उसकी पोस्ट लिखेंगे, देन उसका एड्रेस लिखेंगे, रिसीवर का एड्रेस आएगा। ये भी हम प्रैक्टिकल यहाँ पे देखेंगे। इतना समझ आ गया। इसके बाद आपको नीचे आ जाना है और फिर लिखना है सब्जेक्ट। जिस टॉपिक पर एप्लीकेशन या letter लिखा जा रहा है, सब्जेक्ट ज्यादा नहीं होना चाहिए, चार पांच वर्ड का सब्जेक्ट होना चाहिए, बहुत बड़ा सब्जेक्ट नहीं लिखा जाता है। पांच छह भी वर्ड हो सकते हैं, चार पांच या छह वर्ड में आपको, पांच छह वर्ड में भी हो सकता है, आपको सब्जेक्ट राइट करना है। इसके बाद आपको लिखना है सैल्यूटेशन। अब सैल्यूटेशन में क्या करना है आपको, सैल्यूटेशन में आपको बस इतना लिख देना है, डियर सर, डियर सर। अब कुछ स्टूडेंट के माइंड में चल रहा होगा तो डियर तो हमारा इनफॉर्मल है, लेकिन डियर आजकल फॉर्मल में भी यूज होने लगा है, तो आप डियर सर करके भी यहाँ पे लिख सकते हैं, डियर सर और कॉमा लगा सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली सर भी लिख सकते हैं, क्योंकि डियर वर्ड अब फॉर्मल हो चुका है और डियर वर्ड को फॉर्मल में भी letter में यूज किया जाता है, बैंकिंग में। और आपने देखा होगा ऑफिशियल जो letter आते हैं वहां पर भी डियर सर करके आपके पास कोई ना कोई मेल वगैरह या letter आया होगा। सर लिख सकते हैं, स्कूल में एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो आप रेस्पेक्टेड सर लिख सकते हैं, रेस्पेक्टेड मैडम लिख सकते हैं, या फिर आप डियर सर लिख सकते हैं, कॉमा लगाइएगा।
ये कहलाता है सैल्यूटेशन, अभिवादन। इसके नीचे आपको आ जाना है और नीचे आकर आपको बॉडी ऑफ letter यानी कि मेन कंटेंट आपको लिखना है। जिस टॉपिक पर आपको लेटर राइट करने के लिए कहा जा रहा है वो मेन बॉडी आपको यहाँ पे लिखना है, मेन आपको यहाँ पे कंटेंट यहाँ पे यूज करना है, ठीक है। इसके बाद नीचे आ जाना है, आपको थैंकिंग यू लिखना है, थैंकिंग यू, और उसके बाद आपको कंप्लीमेंट्री क्लोज करना है। अब कंप्लीमेंट्री क्लोज में आपको क्या करना है वो चीज यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे तो दी नहीं है, इसमें तो सिर्फ सेंडर्स नेम जरूर दिया है, लेकिन कंप्लीमेंट्री क्लोज में आपको क्या लिखना है, देखो कंप्लीमेंट्री क्लोज में आप यहाँ पे लिख सकते हैं yours, yours sincerely, S I N C E R E L Y, yours sincerely, ये आप यूज कर सकते हैं कंप्लीमेंट्री क्लोज में, योर्स सिंसियरली, या फिर आप फैथफुली भी यूज कर सकते हैं। क्या यूज कर सकते हैं? फैथफुली, योर्स सिंसियरली फैथफुली। अब यहाँ पे देखो स्टूडेंट सबसे ज्यादा बड़ी जो मिस्टेक करते आ रहे हैं अब तक मैंने देखा है, वो जो योर्स जो लिखते हैं इस योर्स में कॉमा लगा देते हैं। अगर आप भी इस तरह की मिस्टेक कर रहे हैं तो बच्चों ये आदतें छोड़ दो, योर्स में ऊपर कोई कॉमा नहीं लगता है। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो सिर्फ योर अकेला लिखते हैं और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो योर में कॉमा लगाते हैं, पता नहीं किसने उनको कॉमा लगवाना सिखा दिया है। यहाँ पे ना तो कॉमा लगेगा और ना ऐसा लिखेगा, फिर कैसा लिखेगा सर बताइए, वही तो बता रहे हैं आपको। तो आपको लिखना है योर्स, योर्स, इसके बाद आपको सिंसियरली लिखना है या फेथफुली लिखना है। स्कूल में लिख रहे हो तो ओबीडिएंटली यूज कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे सिंसियरली का आप यूज कीजिएगा। तो ऐसे आपको योर्स लिखना है, ठीक है। ये कंप्लीमेंट्री क्लोज है, योर्स के बाद जो भी वर्ड आएगा वो आपको मैंने बता दिया है। देन आपको राइट करना है सेंडर्स नेम, और सेंडर्स का आपको यहाँ पे फुल नेम राइट करना है बच्चों। कैसा करना है? फुल नेम आएगा यहाँ पे, शॉर्ट नेम नहीं आएगा। ये भी आपको क्वेश्चन में स्टार्टिंग में मिलेगा। यानी कि देखो ऊपर जो है ये सेंडर्स का हमने सिर्फ एड्रेस लिखा है, यहाँ पे तो एड्रेस आया, लेकिन लास्ट में बॉटम में आपको यहाँ पे सेंडर्स का नेम राइट करना है और वो भी फुल नेम राइट करना है, ठीक है। अब मार्किंग स्कीम समझ लो, ये अगर आप लिखते हैं तो इसका आपको एक नंबर मिलेगा। क्या मिलेगा? एक नंबर आपको मिलेगा। Senders address, date, receive address, subject लिखने का और सैल्यूटेशन का आपको एक नंबर मिलेगा। ये सारी चीजें आपको क्वेश्चन में मिल जाएंगी, सिर्फ फॉर्मेट में सेट करना है। बॉडी ऑफ द letter को राइट करने के आपको दो नंबर मिलेंगे, टू मार्क्स मिलेंगे, और कंप्लीमेंट्री क्लोज के आपको एक नंबर मिलेगा। इस तरह से फोर मार्क्स आपके हो जाएंगे। ये मार्किंग स्कीम है, खुद बोर्ड की तरफ से जारी की गई है, ये मैंने खुद नहीं बनाई है, बोर्ड ने जारी करी है ये मार्किंग स्कीम जो मैं आपको सेट करके बता रहा हूं। ऐसे आपको फुल मार्क्स मिलेंगे अगर आप इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग formal letter को राइट करते हैं। चलो प्रैक्टिकल एक क्वेश्चन देखते हैं और इसके format को सेट करके देखते हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक क्वेश्चन है, इसमें पढ़ते हैं क्या क्या मिल रहा है। You are Arbaaz Ansari, तो देखो यहाँ पे अरबाज अंसारी हमें यहाँ पे एक नेम मिला। अच्छा, किसका नेम है? ये सेंडर नेम है, क्योंकि you are करके कहा जा रहा है कि यानी कि आप अरबाज अंसारी हैं। मतलब सपोज मान लीजिए कि आप अरबाज अंसारी, अगर आप मेल हैं तो अरबाज अंसारी होंगे, और अगर आप फीमेल हैं तो आप नसरीन अंसारी यूज करेंगे, ठीक है। बॉयज भी एग्जाम देते हैं, गर्ल्स भी एग्जाम देते हैं, तो बॉयज के लिए अरबाज अंसारी वर्ड यूज किया जाएगा, गर्ल्स नसरीन अंसारी वर्ड को यूज करेंगे। दो नाम अगर दिए गए हैं, एक नाम दिया तो सिंगल नाम आपको यूज करना है। तो ये किसका नेम है? ये सेंडर्स नेम है, you are Arbaaz Ansari, ये सेंडर्स नेम है, ठीक है। इनका एड्रेस देखो, सेंडर्स का क्या दिया है, 319, यानी कि ये हमारा हाउस नंबर है। कॉलोनी का नेम क्या दे रहे हैं, शांति मार्ग, नेपियर टाउन, जबलपुर, और ये जबलपुर सिटी का नेम है और ये इनका पिन कोड है। तो ये यहां से लेके यहां तक ये पूरा का पूरा 319 से लेकर 48200 तक ये क्या है, ये सेंडर्स एड्रेस है। किसका एड्रेस है बच्चों? ये सेंडर्स एड्रेस है, ठीक है। सेंडर्स का नेम अरबाज अंसारी है, नसरीन अंसारी है, और यहां से लेके यहां तक ये जो एड्रेस है ये सेंडर एड्रेस हमें मिल गया। अब write a letter, letter write करना है किसको, टू दी एडिटर। ये आपको खुद क्वेश्चन में बता रहे हैं कि letter किसको राइट करना है, तो टू दी एडिटर यानी कि एडिटर क्या है, डेजिग्नेशन है, एडिटर को राइट करना है। इनका एड्रेस देखो, receiver the Pioneer MP Nagar zone 1 Bhopal, ये पूरा का पूरा जो एड्रेस है ये रिसीवर एड्रेस है। क्या मिल गया बच्चों यहाँ पे, ये हमें रिसीवर एड्रेस मिल गया और हमें डेजिग्नेशन मिल गया कि letter किसको राइट करना है, एडिटर को राइट करना है, ठीक है। तो हमें ये दो चीजें मिल गई। अब यहाँ पे देखो क्यों राइट करना है, देखो advising people to realise the hazards of using polythene bags, तो ये हमें सब्जेक्ट मिल गया, the hazards of using polythene bags, ठीक है। तो ये हमें सब्जेक्ट भी मिल गया, सारी चीजें हमें मिल गई ना। अब इसको सेट करते हैं, देखो कैसे सेट करेंगे आंसर में। 319 शांति मार्ग, तो यहाँ पे हमने हाउस नंबर लिखा, Shanti Marg, Napier town, second line में लिखा जबलपुर, और यहाँ पे हमने इसका पिन नंबर लिख दिया। तो 3 लाइन में हमने यहाँ पे सेंडर एड्रेस लिख दिया। बात समझ में आई आपको, जो कि हमें क्वेश्चन में दिखा था, ये क्वेश्चन आपके सामने है। ये हमने पूरा का पूरा यहाँ पे राइट कर दिया है। ये हमने 319 शांति मार्ग, नेपियर टाउन, जबलपुर, ये पिन नंबर लिख दिया। एक लाइन को ड्रॉप करके 8 नवंबर और यहाँ पे ईयर आ जाएगी, तो यहाँ पे डेट आ गई है 8 फरवरी 2024 है, तो आप अपनी डेट लिख देंगे। तो ये इस तरीके से देखो डेट कैसे लिखी गई है मैंने आपको बताई है। डेट को लिखने का जो format मैंने आपको बताया उस तरीके से ये डेट लिखी हुई है। देखिए आप नीचे लाइन को ड्रॉप करके हमने to the editor the Pioneer MP Nagar zone 1 Bhopal, ये रिसीवर एड्रेस हो गया, ठीक है। इस तरीके से रिसीवर एड्रेस को लिखा जाता है, तो आप यहाँ पे देख लीजिए सब कुछ क्वेश्चन में मिला था।
तो बच्चों इस तरीके से हमें यहाँ पे रिसीवर एड्रेस लिखना है, यानी कि हमने टू लिखा, टू दी एडिटर लिखा हमने, एडिटर का ई कैपिटल बना, द का टी कैपिटल बना, ये डेजिग्नेशन हुआ, द पाइनियर एमपी नगर ये एड्रेस हुआ और ये सिटी का नेम भोपाल। अब नीचे हमने सब्जेक्ट लिखा, ये देखिए सब्जेक्ट चार वर्ड में सब्जेक्ट आ गया, नॉइसेज ऑफ पॉलीथीन बैग। इसके नीचे देखो डियर सर लिखा हुआ है, है ना फॉर्मल, तो डियर सर लिखा और यहाँ से हमने ये letter की स्टार्टिंग कर दी है, ठीक है। एड्रेस करते हुए I shall be grateful if you kindly publish this letter of mine in your esteemed daily, ठीक है। ये पूरा का पूरा हमारा letter हुआ। और नीचे आ जाते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज देखते हैं। तो यहाँ पे देखो थैंकिंग यू राइट किया हुआ है और योर सिंसियरली। अब मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, देखो इसको जूम करके देखिए जरा, योर्स में कहीं एस लगा है? बिल्कुल लगा है। कॉमा दिख रहा है? नहीं दिख रहा, तो कॉमा नहीं आता है, योर्स ऐसे लिखा जाता है। आप लोग अब अगर गलती कर रहे थे तो ऐसी गलती मत करना। मैंने कई स्टूडेंट्स को देखा है, कॉपीज जब आपकी चेक करते हैं तो आप लोग कॉमा लगा देते हो, योर्स में कॉमा मत लगाना, ठीक है। योर्स सिंसियरली यहाँ पे हमने कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज लिख दिया। और नीचे देखो अरबाज अंसारी यहाँ पे यूज किए गए हैं। अरबाज अंसारी क्या है ये? ये सेंडर्स नेम है और सेंडर्स का फुल नेम लिखा हुआ है। अरबाज अंसारी अगर फीमेल है तो वो नसरीन अंसारी यूज करती हैं। अब आप देख लीजिए पूरा फॉर्मेट हमने यहाँ पे सेट कर लिया है इस एक letter में, जो मैंने आपको ऊपर बताया था उसके अकॉर्डिंग ये पूरा फॉर्मेट हमने सेट कर लिया है। अब अगर कोई भी letter आपके एग्जाम में आता है तो इस बात की गारंटी है कि तीन नंबर तो आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगे। चार नंबर का पूरा letter आता है, तीन नंबर आपके फॉर्मेट के हैं, एक कंटेंट का और बाकी मतलब कि दो में से एक अगर लर्न नहीं है तो लर्न है तो आप four out of four marks लेके आओगे। बिना लर्न वाली कंडीशन में थ्री मार्क्स आप ला सकते हो, उसको सही लिखोगे तो फोर नंबर आपको मिलेंगे, क्योंकि मेहनत ही आप पूरे नंबर लाने की कर रहे हैं। तो ये आपके मार्क्स कहीं नहीं गए, बस आप इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग चलिए। Formal letter को लिखने का तरीका यही है, हर formal letter को ऐसे ही लिखा जाता है। इस तरीके से आप लिख कर आएंगे, मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा, ठीक है। अब जल्दी हम इनफॉर्मल letter का भी फॉर्मेट लेकर आएंगे, आपको इनफॉर्मल letter को भी लिखने का तरीका बताएंगे। बच्चों मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं, अच्छे से अच्छी वीडियो ला रहा हूं, आपकी डिमांड पर वीडियो ला रहा हूं, लेकिन आपका थोड़ा सा सपोर्ट मुझे कम मिल रहा है क्योंकि मेरा जो कॉन्फिडेंस है वो लो हो रहा है। अगर आप हमें सपोर्ट करते रहेंगे, हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करते रहेंगे तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और हम आपके लिए अच्छे से अच्छी वीडियोस लाते रहेंगे। इसलिए मुझे आपके सपोर्ट की जरूरत है, तो आप हमारी वीडियोस को लाइक जरूर करा करें और अपने सभी फ्रेंड के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करा करें। जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल है उन तक हमारी वीडियोस को पहुंचाइए, उनके साथ हमारी वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो बच्चों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा सो that आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर मिलते रहेंगे। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। Thanks for watching.